हेलो एवरीवन, आज हम मुंबई का famous street food masala pav बनाएंगे, जो बनाने में बहुत ही इजी है और क्विकली बनकर तैयार हो जाते हैं। तो जब भी आपको कुछ तीखा, चटपटा, टेस्टी खाने का मन करे तो आप ये masala pav की रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें, आपको बहुत ही पसंद आएगी। देखते ही मुंह में पानी आ जाए ऐसे सुपर टेस्टी और टेम्पटिंग masala pav बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन के अंदर एक बड़ा क्यूब बटर का ऐड करेंगे। बटर थोड़ा मेल्ट हो जाए उसमें मैंने टू टीस्पून तेल ऐड किया है ताकि बटर जले नहीं। बटर और तेल गर्म हो जाए इसमें ऐड करेंगे जीरा। जीरा क्रैकल हो जाए इसमें ऐड करनी है दो छोटी चम्मच ग्रेटेड जिंजर और गार्लिक। दस से पंद्रह सेकंड के लिए जिंजर और गार्लिक को पका लेंगे। तो हल्की खुशबू इसमें से आनी शुरू हो गई है और उसकी कच्ची फ्लेवर चली गई है। तभी हम इसके अंदर एक बड़ी अनियन को चॉप्ड करके ऐड करेंगे। इसे भी हमें दो मिनट के लिए ट्रांसपेरेंट हो जाए तब तक पकानी है। तो चीज़ें डालते जाएंगे और पकाते जाएंगे और फटाफट से ये पाव के लिए मसाला तैयार हो जाएगा। तो प्याज हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो गया है तो उसके अंदर एक बड़ी साइज़ का कैप्सिकम को चॉप्ड करके ली है, उसे भी उसके अंदर ऐड कर लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए अनियन के साथ कुक करेंगे। यहाँ पर अनियन और कैप्सिकम हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं, आगे और भी कुक होंगे। तो इस पॉइंट पर ऐड करेंगे तीन बड़ी साइज़ के टोमेटोज़। मिक्स कर लेंगे एक बार सारी चीज़ों को और तुरंत ही इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट ताकि टोमेटोज़ जल्दी से कुक हो जाए। साथ में ड्राई स्पाइसेस भी ऐड कर लेंगे। बेसिक मसाला ही ऐड करना है। एक चौथा टीस्पून हल्दी का पाउडर ऐड करेंगे, एक चम्मच धनिया जीरा का पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। और ये जो masala pav है उसे और टेस्टी बनाने के लिए pav bhaji masala ऐड करेंगे। मिक्स करके अच्छी तरह से पका लेंगे। अगर आप बेसिक मसाला नहीं डालना चाहते हैं तो पाव भाजी मसाले की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा दे। अब सारी चीज़ों को एक ग्रेवी फॉर्म में लाना है। आप पाव भाजी मेशर का भी यूज़ कर सकते हैं। कवर करके बगैर ही उसे पकाएंगे ताकि ये जो मसाला है वो ड्राई रहे। तीन से चार मिनट में ये पेस्ट है वो अच्छी तरह से कुक हो गई है। तो लास्ट में इसमें ऐड करेंगे नींबू का जूस। मैंने जो टमाटोज़ लिए थे वो थोड़े खट्टे हैं, इसलिए मैं नींबू का जूस ऐड नहीं कर रही हूँ, पर आप ज़रूर से ऐड करें। और गैस की फ्लेम को बंद करके धनिया पत्ती ऐड कर लेंगे। मसाले को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे एक बार और उसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे ताकि हल्का सा ठंडा भी हो जाए। और सेम पैन में हमें पाव को सेकने में भी यूज़ करना है। तो देखिए एकदम चटपटा और टेस्टी मसाला बनकर रेडी हो गया है। मसाला हल्का सा ठंडा हो रहा है तब तक हम पाव को ऐसे ही कट कर लेंगे, पूरा कट नहीं करेंगे। तो यहाँ पर मैं दो पाव का यूज़ कर रही हूँ। आपका तवा बड़ा है तो आप एक साथ तीन पाव भी ले सकते हैं। तो अब इसी पैन के अंदर मैं एक क्यूब बटर ऐड कर रही हूँ। बटर गर्म हो जाए इसमें पाव भाजी का मसाला थोड़ा डालेंगे और साथ में लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड करेंगे। थोड़ी सी धनिया पत्ती उसमें डाल देंगे। गैस की फ्लेम को मैंने लो ही रखी है और पाव जो हमने कट करके रखा था वो इसके ऊपर ऐसे ही रख देंगे और सारे मसालों के साथ कोट कर लेंगे। तो हमारे जो पाव है वो हल्के से सॉफ्ट भी हो जाएंगे और मसालों के साथ कोट भी हो जाएंगे। तो खाने में ये masala pav और भी टेस्टी लगेगा। तो इस तरह से पाव को अच्छी तरह से सेक लिया है। अब जो मसाला बनाकर हमने रखा था वो इस पाव के ऊपर लगा लेंगे।
तो दो से तीन चम्मच जितना मसाला या तो फिर आपको जितना पसंद है इस हिसाब से उसके ऊपर लगा ले। तो है ना एकदम इजी इसे बनाना। और मसाले लगाने के साथ आप इसके ऊपर थोड़ा सा प्याज लगा सकते हैं, चीज़ या तो फिर बारीक सेव का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर थोड़ा सा प्याज और धनिया पत्ती डालकर ये पाव को अभी बंद कर देंगे। तो इस तरह से हमारा बहुत ही टेस्टी masala pav सर्व करने के लिए तैयार है। पाव भाजी खाना सबको बहुत ही अच्छा लगता है, पर वो टाइम टेकिंग प्रोसेस हो जाती है। तो इसी तरह से अगर कोई गेस्ट अचानक से आ जाए, अगर आपको ही कुछ तीखा चटपटा खाने का मन करे तो masala pav तैयार कर सकते हैं। ज़्यादा तामझाम भी नहीं है और खाने में भी बहुत ही लाजवाब लगता है। बच्चों को खुश करने के लिए टिफ़िन बॉक्स में भी दिया जा सकता है। तो आज की एक क्विक और टेस्टी रेसिपी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and stay happy.